दोस्तों पाकिस्तान ने भारत को एशिया कप सूपरचार के दूसरे मुकाबले में 5 विकेट से हरा दिया है वहीं भारत ने विराट कोहली के 8 सतय की बदावलत पाकिस्तान के खिलाब पहले बलेबाजी करते हुए 20 ओवर में 7 विकेट खोकर 101 क्यासी रन बनाए इसके जबाब में पाकिस्तान ने एक गेंद से श्रहते 5 विकेट पर 182 रन बना कर ये मैच अपने नाम किया वहीं 192 रनों के टार्गेट का पीछा करने उतरी पाकिस्तान के शलामी बलेबाज बाबाराजम और मुहमद रिजवान के बीच पहले विकेट के लिए 22 गेंदों पर 22 रनों की शाज़ेदारी हुई वहीं बाबाराजम 14 रन बना कर आउट हुए वहीं फकर जमान ने 18 गेंदों पर 15 रन बनाए वहीं मुहमद रिजवान तुफानी पाड़ी खेल कर आउट हुए उन्होंने 20 गेंदों पर 42 रनों की पाड़ी खेली वहीं मुहमद रिजवान 71 रन बना कर पवेलियन लोटें इसके बाद आशिफ अली और खुशदिल सहा के बीच पांचवे विकेट के लिए 17 गेंदों में 33 रनों की शाषेदारी हुए वहीं आशिफ आकरी ओवर में 16 के नीजी स्कोर पर आउट हुए वहीं इफ्तिकार ने पांचवी गेंद पर दो रन लेकर टीम को जीत दिलाई वहीं भारत के लिए बुमनेश्वर कुमार, अर्शिदीप सिंग, हार्दिक पांडिया, युजवेंदर चहल और अभी विष्णोई को एक-एक विकेट मिली वहीं अगर भारत की बले बाजी की बात करें, तो भारत टोस आरकर फले बले बाजी करते हुए रोही शर्मा और केल राहूल ने तीम को धामा के तार सुरुवाद दिलाई दोनों के बीच पहले विकेट के लिए 31 गेंदो पर 54 ननों की शाज़िदारी हुई, वहीं रोही शर्मा 16 गेंदो पर 28 रन बना कर आउट हुए वही केल राहूल 28 रन बना कर आउट हो गए, उसके बाद विराट कोहली और सुरुवार यादब के बीच तीसरे विकेट के लिए 29 रनों की शाज़िदारी हुई, वहीं सुरुवार यादब ने 13 रनों का योगदान दिया, वहीं कोहली ने 5 के साथ मिलकर 24 विकेट के लिए 25 रन बना कर आउट हुए, वहीं हार्दिक पांडिया बीना खाता खोले ही आउट हो गए, वहीं विराट कोहली ने 44 गेंदों पर 60 रन बनाए, वहीं कोहली ने हुड़ा के साथ मिलकर 6 विकेट के लिए 24 गेंद में 37 रनों की साज़िदारी की, वहीं रवी बिश्नोई ने अंतिम दो गेंद पर 44 के साथ टीम का स्कोर 180 के पार पहुचाया, वहीं पाकिस्तान की और शेर शाबाद खान ने शर्वधिक दो विकेट लिए, आज के इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अगर आपको हमारी आज की ये वीडियो पसंद तो इस वीडियो को लाइक करें, सेर करें, कमेंट करें, और अगर चैनल पर पहली बार आए हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकों दबा दें, जिससे कि आपको हमारी आने वाली हर एक वीडियो की लेटेस्ट अब्डेट मिलती रहें, धन्यवाद